Hello guys, how are you? I hope you are doing excellent. This is Ashish Mishra, came up with my channel Yours Medicos Library. So guys, इस वीडियो में हम नए टॉपिक के साथ आए हैं जिसका नाम है management of posterior epistaxis. Guys ये जो टॉपिक है ये लास्ट पार्ट है epistaxis का। सो गाइज जिन्होंने ये वीडियो डायरेक्टली देखना शुरू किया है सो प्लीज़ इससे पहले वाले जितने भी पार्ट हैं epistaxis के, प्लीज़ आप उसको देखिए, उससे आपका कॉन्सेप्ट इजीली क्लियर हो जाएगा और आपको ये टॉपिक और अच्छे से समझ में आएगा। सो गाइज फिर भी मैं ये बता दूं कि जिन्होंने डायरेक्टली ये वीडियो शुरू, देखना शुरू किया है उनके लिए मैं बता दूं कि Posterior Epistaxis, ओके, तो इसका मतलब क्या होता है? पोस्टीरियर मतलब पीछे साइड, epistaxis मतलब ब्लीडिंग, ओके। और इस वीडियो में हम उसको मैनेजमेंट या उसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं उसको हम देखेंगे, ओके। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। So let's begin guys. So guys इसमें पहला मेथड आता है एंडोस्कोपिक इलेक्ट्रोकॉटरी मेथड, ओके। तो इसमें क्या होता है कि ये जो एंडोस्कोपी के लिए हम ब्लीडिंग पॉइंट को आइडेंटिफाई करते हैं, ओके, और उसका इलेक्ट्रोकॉटरी कर देते हैं, ओके, तो इससे ब्लीडिंग रुक जाती है। तो ये ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस है for posterior epistaxis, okay. Posterior epistaxis के लिए ये एक ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस है, ओके। बट कभी-कभी गाइस क्या होता है कि हमें कुछ रीज़न की वजह से ब्लीडिंग पॉइंट हमें आइडेंटिफाई नहीं होते हैं, ओके, या फिर कभी-कभी E N T surgeon available नहीं होते हैं, तो उस कंडीशन में हम कोई और मेथड यूज़ करते हैं, ओके। वो कौन सा मेथड है? वो मेथड है एंटीरियर नेजल पैकिंग करते हैं, ओके। तो अब ये एंटीरियर नेजल पैकिंग मतलब कि एंटीरियर ये साइड में हम जो कॉटन गॉज होता है उसको इंसर्ट कर देते हैं, ओके, बायलेटरली, मतलब दोनों नाक के थ्रू इंसर्ट कर देते हैं ताकि जो प्रेशर होता है, जो बोथ साइड पर जो प्रेशर होता है वो इक्वली अवेलेबल हो सके, जैसे एंटीरियर एंड पोस्टीरियर साइड में इक्वली प्रेशर अवेलेबल हो सके, ओके। तो इसके थ्रू हम जो नेजल पैकिंग होता है, जो कॉटन गॉज को इंसर्ट कर देते हैं। बट गाइस कभी-कभी क्या होता है कि ये ब्लीडिंग इस प्रोसेस से भी नहीं रुकती है, तो इससे हमें ये पता चलता है कि एंटीरियर epistaxis ये नहीं है, ये है Posterior Epistaxis, ओके। ये एंटीरियर रीजन है, ये पोस्टीरियर रीजन है, तो हम इसके लिए दूसरा मेथड यूज़ कर सक-, यूज़ करते हैं, ओके। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पोस्टीरियर नेजल पैकिंग, ओके। तो इसके लिए हम फोलीस कैथेटर का यूज़ करते हैं, ओके। फोलीस कैथेटर का यूज़ कैसे करते हैं, इसको हम आ, जो नेजल है नेजल के थ्रू देते हैं टिल the throat, okay. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ तक हमने इंसर्ट कर दिया, फिर उसके बाद हम लोग एयर इन्फिल्ट्रेट करते हैं, ओके, और उसके बाद हम एयर इन्फिल्ट्रेट करने के बाद उसको हम पुल करते हैं, ओके। पुल करने के बाद इस सेक्शन में हम एयर अगेन ब्लो करते हैं ताकि ये आके यहीं अटक जाए, ओके। और उसके बाद हम इसको ब्लॉक कर देते हैं ताकि जितना भी यहाँ पोस्टीरियर रीजन में जितनी भी ब्लीडिंग हो रही है वो यहाँ आके इकट्ठा होके यहीं रुक जाए, ओके, एस्पायरेट ना हो, ओके। ये पैकिंग बहुत ईजी पैकिंग है और ये हम लोकल एनेस्थीसिया के थ्रू दे सकते हैं, इसके लिए हमें जनरल एनेस्थीसिया नहीं देनी पड़ती है और ये एक इमरजेंसी कंडीशन में हम ये मेथड यूज़ कर सकते हैं, ओके। इसके लिए हमें ईएनटी सर्जन की ज़रूरत, ज़रूरत नहीं है, ओके। बट गाइस कभी-कभी इस मेथड के थ्रू भी ब्लीडिंग नहीं रुकती है, तो अब हमें क्या करना चाहिए?
इसके लिए हम करते हैं classical posterior nasal packing okay तो इस कंडीशन में क्या करते हैं, जो ये रेड ट्यूब कैथेटर है इसको हम नेजल नाक के थ्रू इंसर्ट करते हैं बाईलेटरली ओके दोनों नाक में ओके तो दोनों नॉस्ट्रिल में स्पेशली ओके तो उसके थ्रू इंसर्ट करने के बाद यहाँ से हम वापस इसको खींच लेते हैं ओके इसके मुंह के थ्रू खींच लेते हैं ओके अब इस जो यहाँ जो इस रीजन पर हम क्या करते हैं, जो कॉटन का गॉज होता है उसको हम सूचर के थ्रू बांध करके इसके थ्रू अटैच कर देते हैं ओके और फिर वापस इस कॉटन गॉज को हम वापस अगेन ये डायरेक्शन में इंसर्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये डायरेक्शन में वापस इंसर्ट करना होता है ओके बट कभी कभी ये नहीं जाता है ड्यू टू ये सॉफ्ट पैलेट या ऊला के थ्रू, तो उसके लिए हम फिंगर का यूज़ करते हैं ओके ताकि ये फिंगर के थ्रू ये यहाँ के पहुँच जाए ओके तो पहुँचने के बाद ये क्योंकि ये पोस्टीरियर रीजन है तो यहाँ से ब्लीडिंग हो रही है, तो ताकि ये, ये ब्लीडिंग यहीं आके इसी में जमा हो जाए, ये जो कॉटन गॉज है यहाँ आके इजीली पैक हो जाए ओके तो जितने भी ब्लड हैं वो यहीं आके अटक जाएंगे या यहीं आके रुक जाएंगे ओके एस्पायरेट नहीं होंगे ओके अब कभी कभी गाइस क्या होता है कि इसके अलावा क्या मेथड और हो सकते हैं, इसके अलावा हमारे पास हैं Epistaxis कैथेटर। ये क्या है, ये एक तरीके का सिलिकॉन बल्ब है ओके तो ये हम एंटीरियर और पोस्टीरियर दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, एंटीरियर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, यूज यूज़ कर सकते हैं सेपरेटली, पोस्टीरियर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं सेपरेटली, या दोनों के लिए एक साथ यूज़ कर सकते हैं ओके ये सिलिकॉन बल्ब है ओके तो ये एक तरीके का सिंपल सा मेथड हुआ। और इसमें क्या होता है कि ये मेनली जो हमें रखना होता है, ये कितने टाइम तक रखना होता है, ये मेनली 48 से बहत्तर घंटे तक हम रख सकते हैं ओके अगर उससे ज़्यादा रखेंगे तो इससे इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं ओके तो अगर हमें ज़रूरत है और ज़्यादा टाइम तक रखने के लिए तो हमें इसको निकालना पड़ेगा, वापस दूसरा इंसर्ट करना पड़ेगा ओके ताकि इन्फेक्शन ना हो। और बट गाइड्स कभी कभी क्या होता है कि अब इससे भी ब्लीडिंग नहीं रुकती है, तो अब कौन सा मेथड आता है, तो इससे बेस्ट मेथड आता है आर्टरी को लाइगेट कर दो। वो आर्टरी जो ब्लीडिंग कॉज कर रही है उसी को लाइगेट कर दो, उसी को बांध दो ताकि उससे ब्लीडिंग ना हो। तो उसके लिए बेस्ट होता है spleno sphenopalatine artery ligation okay तो स्प्लीनोपैलेटाइन आर्टरी को क्यों सिलेक्ट किया, क्योंकि गाइस अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखे होंगे ओके तो उसके अंदर जो आर्टरीज होती हैं स्प्लीनोपैलेटाइन आर्टरी वो एंटीरियर और पोस्टीरियर आर्टरी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं ओके अगर ये आर्टरी में डैमेज हो जाए तो एंटीरियर ब्लीडिंग भी हो सकती है, पोस्टीरियर ब्लीडिंग भी हो सकती है ओके तो ये आर्टरी को लाइगेट कर दोगे तो ये जो पोस्टीरियर या एंटीरियर Epistaxis नहीं होगी ओके तो इसके थ्रू हमने इस रीजन पर हमने लाइगेट कर दिया है ऑलरेडी और इससे ब्लीडिंग रुक गई है, आप देख सकते हैं ओके ये लेटरल वॉल है, नेजल वॉल है, ये मिडिल टर्बिनेट है और ये सेप्टम है ओके तो इजीली यहाँ लाइगेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। बट गाइस कभी कभी क्या होता है कि हम स्प्लीनोपैलेटाइन आर्टरी को एक लोकेट नहीं कर पाते हैं या कुछ कुछ एक्सेसिव ब्लीडिंग के कारण हमें ये आर्टरी नहीं दिख पाती है, या कभी कभी सम ट्यूमर के कारण ये आर्टरी हमें नहीं दिख पाती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम करते हैं I M A internal maxillary artery होती है उसको लाइगेट करते हैं, क्योंकि स्प्लीनोपैलेटाइन आर्टरी ये ब्रांच किसकी है, I M A की ब्रांच है। तो अगर हम इसी को लाइगेट कर देंगे तो वो उसको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, स्प्लीनोपैलेटाइन आर्टरी को लाइगेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, Caldwell Luque operation okay Caldwell Luc operation के थ्रू हम इसको आईएमए को लाइगेट कर देंगे। बट गाइज सेम इसमें भी इश्यू होते हैं कि अगर आईएमए के लाइगेशन के दौरान कभी कभी अगर यहाँ ट्यूमर हुआ या हमें आईएमए नहीं दिख पाया या कोई ना कोई रीज़न की वजह से हम इसको लाइगेट नहीं कर पाए और ये प्रोसेस फेल हुआ, तो इसके लिए इसके बाद हमारे पास लास्ट ऑप्शन बचता है, वो है एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी को ही लाइगेट कर दो। एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी के जो सब ब्रांचेस है वो है आईएमए, मतलब आईएमए ब्रांच है एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी को, तो इसको भी हम लाइगेट कर सकते हैं। और एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी ये नेक रीजन में होती है, अवे फ्रॉम द नोज. तो क्या होता है, नाक में ज़्यादा ब्लीडिंग होती है तो कभी कभी नोज़ में हमें आइडेंटिफाई नहीं होता कि कौन सी आर्टरी है, तो इसके लिए हम एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी को लाइगेट कर देते हैं, ताकि क्योंकि ये आर्टरी नोज़ में होती नहीं है, ये नेक के थ्रू होती है, तो इजीली हम इसको लाइगेट कर देते हैं। बट गाइज इंपॉर्टेंट ये है कि ये इंटरनल कैरोटिड आर्टरी को हमें लाइगेट नहीं करना है, ये हमें बहुत ध्यान देना है, ओके, कि हमें इंटरनल कैरोटिड आर्टरी को लाइगेट नहीं करना है, हमें सिर्फ एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी को लाइगेट करना है, ओके। सो ये एक सिंपल सा प्रोसेस है आर्टरी लाइगेशन का, ओके। सो गाइज ये uh, इस लास्ट टॉपिक के साथ हमारा ये Epistaxis का ये जो टॉपिक है ये कंप्लीट होता है, ओके। सो गाइज आपको अगर इसमें कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करिएगा, okay. So thank you so much guys for your attention, and if you get any benefit from this so please hit the like button and subscribe my channel. Thank you so much guys.